नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरी यूट्यूब वीडियो क्लास में। यह वीडियो Bihar Board कक्षा नौ के गणित विषय पर है, जिसमें अध्याय एक संख्या पद्धति के तीसरे भाग का अध्ययन करेंगे, जिसमें हम वास्तविक संख्याएँ और उनके दशमलव प्रसार को अच्छे से समझेंगे। पिछले दोनों वीडियोज़ में हम वास्तविक संख्याओं के सभी प्रकारों को अच्छे से समझ चुके हैं। यह है आपका टॉपिक, वास्तविक संख्याएँ और उनके दशमलव प्रसार। तो चलिए इसको हम अच्छे से समझते हैं। शुरुआत हम इसके बेसिक जानकारी से करते हैं। आप सभी ने भाग जरूर बनाया होगा। भाग को इंग्लिश में डिवीजन कहते हैं। अब जैसे नौ बटा दो है, इसका मतलब होता है कि नौ में हम दो से भाग देंगे, ठीक है। तो जब नौ में हम दो से भाग देंगे तो हमारा भागफल कितना आएगा, चार आएगा, है ना, दो चौका आठ। और इसमें से जो घट के आता है वह हमारा क्या बन जाता है, शेष। तो इसमें कुछ चीज़ों को याद कर ले आप। जिस जिस अंक से हम भाग देते हैं, जैसे दो से भाग दिए हैं तो यह भाजक कहलाएगा। इसको इंग्लिश में डिवाइजर या डिनोमिनेटर भी कहते हैं। हम जिस अंक में भाग देते हैं वह अंक भाज्य कहलाता है। इसको इंग्लिश में हम डिविडेंड कहते हैं। हमारा जो शेष आता है उसको शेष कहते हैं, उसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, रिमाइंडर, ठीक। और हमारा जो भागफल आता है, जैसे यह चार है, है ना, इसको भागफल कहते हैं, इसको इंग्लिश में कहते हैं कोसेंट, ठीक है। तो हमको इस टॉपिक के अंतर्गत ऐसे भाग के बारे में पढ़ना है जिसका भागफल कोसेंट जो है वह क्या हो, दशमलव में आता हो। यह जो भाग बनाए हम नौ में दो से भाग दिए हैं, इसका भागफल कितना आया है, कोसेंट चार आया है। यह एक पूर्ण संख्या है। हमको इस तरह के भाग के बारे में नहीं पढ़ना है, हमको कैसा भाग के बारे में पढ़ना है, ऐसा भाग जिसका भागफल दशमलव में आता हो, ठीक है। चलिए चलते हैं अब आगे। तो आप जो दशमलव वाला भाग बनाते हैं उसमें एक ध्यान देने वाला बात है कि किसी भी दशमलव वाले भाग का भागफल जो होता है या तो शांत होता है, जिसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, टर्मिनेटिंग, और नहीं तो अनवसानी आवर्ती होता है, इसको इंग्लिश में कहते हैं नॉन टर्मिनेटिंग रिक्यूरिंग, ठीक है। अब इस दोनों प्रकार का भाग क्या होता है इसको हम बना के देखते हैं, समझते हैं। अब आपको समझने के लिए क्या करना है, सबसे पहले निम्न भाग का भागफल दशमलव के दस अंकों तक ज्ञात करना है। यह जो चार भाग दिए हैं हम, कृपया करके आप वीडियो को थोड़ा देर के लिए पॉज कर ले और इस चारों भाग को, इसका जो भागफल होना चाहिए वह दशमलव के दस अंकों तक होना चाहिए, ठीक है। कृपया करके आप इसको बनाएं ताकि आपको अच्छे से समझ में आएगा। जब आप पहले और दूसरे भाग को बनाएंगे तो आप पाएंगे कि चार इक्कीस में चार से भाग देने पर क्या हुआ, आपका शेषफल जीरो हो गया, कट गया, है ना। भागफल कितना आया, पाँच दशमलव दो पाँच। इसके बाद कुछ नहीं है, है ना। यहाँ पे दशमलव के बाद दो अंक आया और उसके बाद ख़त्म हो गया। जब आप पाँच में दो से भाग दिए तो यहाँ भी शेष कट के ख़त्म हो गया, एकदम शून्य हो गया और दो दशमलव पाँच आपका भागफल आ गया, ठीक है। तो ऐसा जब होगा, शेष शून्य हो जाए और भागफल कुछ दशमलव के बाद कुछ अंक तक आके ख़त्म हो जाए, तो ऐसे भाग को हम क्या कहते हैं, शांत दशमलव, है ना। इसको इंग्लिश में कहते हैं टर्मिनेटिंग डेसिमल। अब देखिए अगला जो है तीन और चार नंबर भाग, है ना, इसमें पाँच से तीन भाग, ये पाँच में तीन से भाग देना था, है ना। तो जब जब आप पाँच में तीन से भाग देंगे तो आपका भागफल जो है वह एक दशमलव छः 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 आएगा, ठीक है, छः छः आते जाएगा। और नीचे भी आपका शेष जो है हर बार क्या होगा, आपका दो आएगा। आप इसको कितना भी नीचे बनाते चले जाएं आपका शेष हमेशा दो आते जाएगा, है ना। और इधर आपका भागफल एक दशमलव छः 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 आते जाएगा, यह लगातार आते जाएगा। आप जितना लंबा बनाएंगे नीचे तो उतना ही इधर एक दशमलव छः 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 आते जाएगा, ठीक है, ये आते जाएगा। तो हम क्या करते हैं, इसका जो भागफल है इसको हम कैसे दर्शाते हैं, एक दशमलव छः लिख देते हैं और इसके ऊपर एक दंड दे देते हैं, ठीक है। इस दंड का क्या मतलब हुआ, इस दंड का मतलब हुआ कि यह छः जो है यह बार बार रिपीट कर रहा है, ठीक है, बार बार यह आ रहा है, ठीक। तो यह देखिए, गौर से देखिए, यह जो दशमलव के बाद जो संख्या है वह क्या है, यह शांत नहीं है, है ना, यह लगातार आ रहा है, ठीक है। इसलिए इस तरह का जो दशमलव आएगा, ये भागफल आएगा, उसको हम क्या कहेंगे, अनवसानी आवर्ती, ठीक है। इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग रिक्यूरिंग। वैसे ही जब आप चौदह में ग्यारह से भाग देंगे तो वैसे ही आपका ये शेष जो है वह हमेशा कभी आठ आएगा, कभी तीन आएगा, कभी आठ आएगा, कभी तीन आएगा। जितना लंबा बनाते जाएंगे वैसे ही कभी आठ कभी तीन ऐसे ही आते जाएगा। और आपका जो शेष भागफल है वह दो सात दो सात दो सात दो सात दो सात ऐसे ही आते जाएगा, ठीक। तो यहाँ देखिए, यहाँ दो संख्या रिपीट हो रहा है, दो सात दो सात दो सात। तो इसको हम कैसे लिखेंगे, एक दशमलव दो सात पर हम क्या करेंगे, दंड दे देंगे। इस दोनों संख्या पर दंड देने का मतलब क्या हो गया कि यह दो सात जो है वह बार बार रिपीट कर रहा है, ठीक है। तो ऐसा भागफल जो है वह क्या कहलाएगा, अनवसानी आवर्ती। क्या कहते हैं इसको इंग्लिश में, नॉन टर्मिनेटिंग रिक्यूरिंग। तो आशा है आप समझ गए होंगे कि अनवसानी आवर्ती नॉन टर्मिनेटिंग रिक्यूरिंग क्या है और अभी जो आप बनाए हैं शांत दशमलव क्या है, ठीक है। अब इतना समझने के बाद आपके किताब में एक बहुत ही अच्छा महत्वपूर्ण तथ्य है, इसको आप लिख ले, याद कर ले, समझ ले अच्छे से कि एक परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार या तो शांत होता है या अनवसानी आवर्ती होता है। जैसा कि आप पढ़ चुके हैं अभी, या तो शांत हो सकता है या नहीं तो अनवसानी आवर्ती हो सकता है। साथ ही वह संख्या जिसका दशमलव प्रसार शांत है या अनवसानी आवर्ती है, एक क्या कहलाता है, परिमेय संख्या होता है, ठीक है। इसका मतलब यह हुआ, जो भाग बनाए हैं इक्कीस भागा चार है ना, इक्कीस बटा चार है ना, पाँच भागा दो, इसको क्या लिख सकते हैं, पाँच बटा दो, इसको क्या लिख सकते हैं, पाँच बटा तीन, इसको क्या लिखते हैं, लिख सकते हैं हम चौदह बटा ग्यारह।
अभी आप
तो इसका दशमलव शांत था, इसका भी दशमलव क्या था, शांत था, इसका क्या था, अनवसानी आवर्ती था, इसका भी अनवसानी आवर्ती था। कहने का मतलब यह सभी जो है यह क्या है, यह परिमेय संख्या है, ठीक है, उस किताब में जो भी आप लिखे हैं, पढ़े हैं, उसका कहने का अर्थ यही हुआ। देखिए दशमलव प्रसार को आप समझ चुके हैं कि दशमलव प्रसार, प्रसार जो है आप दो तरह का समझ चुके हैं, एक शांत होता है, ठीक है, एक अनवसानी आवर्ती होता है, ठीक है, और यह दोनों दशमलव प्रसार जो है वह क्या है, परिमेय संख्या है, ठीक है। एक और तरह का दशमलव प्रसार होता है जिसको आप नहीं पढ़े हैं, वह है अनवसानी अनावर्ती। इसको इंग्लिश में कहते हैं नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिक्यूरिंग, ठीक है। यह जो होता है अनवसानी अनावर्ती, यह अपरिमेय संख्या होता है, ठीक है। अब जैसे रूट दो आप पढ़ चुके हैं, रूट दो एक नन, ये अपरिमेय संख्या है। जब आप रूट दो का मान निकाल निकालेंगे, वर्गमूल दो का मान जब आप ज्ञात करेंगे, तब आप जब दशमलव के बाद जब आप ज्ञात करना शुरू करेंगे, है ना, तो यहाँ देखिए चार एक चार दो एक तीन पाँच छः, है ना, यह अलग अलग तरह का संख्या जो है वह बार बार आपको आते रहेगा, कोई संख्या रिपीट नहीं करेगा, ठीक है। जैसे अनवसानी आवर्ती में था कि कुछ संख्या जो था वह बार बार आ रहा था, रिपीट कर रहा था, लेकिन इसमें है कि वह संख्या रिपीट नहीं करेगा, है ना, बार बार नहीं आएगा, इसलिए इसको अनावर्ती कहते हैं। और यह क्या है, यह अपरिमेय संख्या है। वैसे ही आप पाई का मान ज्ञात करेंगे तो यह भी तीन दशमलव एक चार एक पाँच नौ दो छः पाँच तीन, है ना, हर बार एक नया संख्या आते जाएगा, हर बार कुछ अलग संख्या आते जाएगा, मतलब कोई ऐसा संख्या नहीं है जो बार बार रिपीट करेगा, ठीक है। तो इस तरह के संख्याओं को हम, दशमलव प्रसार को हम क्या कहते हैं, अनवसानी अनावर्ती, और यह क्या है, अपरिमेय संख्या है, ठीक है। तो अब दशमलव प्रसार को आप अच्छे से समझ चुके हैं। अब चलते हैं प्रश्नावली एक दशमलव तीन के एक एक प्रश्नों को हम हल करते हैं। इससे पहले कि हम हल करें, आपसे अनुरोध है कि आप प्रश्नों को खुद से हल करने का प्रयास करें। जब आपसे नहीं बने तब आगे वीडियो का आप सहारा लें, ठीक है। और किसी प्रश्न में आपको दिक्कत हो और आप वीडियो का सहारा लेके आप ये समझे हो, फिर भी उस प्रश्न को आप खुद से हल करने का प्रयास करें। जब तक आप खुद से हल नहीं करेंगे आपको समझ में नहीं आएगा अच्छे से। तो चलिए अब चलते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित भिन्नों को दशमलव रूप में लिखिए और बताइए कि प्रत्येक का दशमलव प्रसार किस प्रकार है, है ना। हमको क्या करना है, जितना भी भिन्न दिया हुआ है सबको हमको भाग देकर देखना है कि इसका दशमलव प्रसार कैसा है। तो भाग देना तो आप सभी को आता ही होगा, है ना, इसमें तो हमको ज़्यादा कुछ बताने का ज़रूरत है नहीं। अब देखिए पहला प्रश्न है, पहला का एक है छत्तीस भागा एक सौ, है ना। तो छत्तीस में आप एक सौ से कैसे भाग देंगे? तो देखिए जब भी इस तरह का प्रश्न हो, नीचे बटा के नीचे एक पर शून्य शून्य हो, है ना, दो शून्य हो, तीन शून्य हो, जितना भी शून्य हो, तो ऐसे प्रश्न को आसानी से हल करने के लिए हम क्या करेंगे, नीचे जितना भी शून्य रहेगा उस उतना शून्य को हम क्या करेंगे, गिन लेंगे। नीचे का शून्य है, दो गो शून्य है, और गिनने के बाद हम क्या करेंगे, ऊपर के संख्या को पीछे से उतना ही संख्या हटाकर हम दशमलव लगा देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए नीचे कितना शून्य है, दो है, तो हम ऊपर के दो संख्या हटा देंगे, एक दो, इसके आगे क्या करेंगे, दशमलव लगा देंगे, ठीक है, दशमलव तीन छः हो जाएगा, है ना, नीचे सौ खत्म हो गया। तो अब देखिए यह दशमलव तीन छः यह क्या है, यह देखिए शांत है, शांत दशमलव है, ठीक, क्योंकि यह रिपीट नहीं हो रहा है, तीन छः के बाद खत्म हो गया। देखिए आपका अगला प्रश्न है एक का दो, इसमें आपको एक में ग्यारह से भाग देना है, एक बटा ग्यारह है, तो एक में आप ग्यारह से कैसे भाग देंगे, है ना, जब अभी बहुत बच्चों को समझ में नहीं आ रहा होगा तो इसको आप सीख लें। हम क्या करेंगे, चूँकि ग्यारह से एक छोटा है तो हम क्या करेंगे, दशमलव देंगे, जीरो दशमलव देकर यहाँ पर क्या करेंगे, जीरो उतारेंगे, ठीक। अब देखिए अब भी यह ग्यारह से छोटा है, है ना, दस ही है यह, फिर क्या करेंगे हम यहाँ पर जीरो देंगे, यहाँ पर एक और जीरो दे देंगे, ठीक। अब देखिए अब तो यह सौ हो गया, अब हम क्या करेंगे, ग्यारह नवा निन्यानवे कर देंगे, ठीक है। ऊपर से कितना उतर गया हमारा एक, अब फिर यहाँ दशमलव है तो यहाँ शून्य आ जाएगा। अब जब शून्य आया फिर देखिए यह ग्यारह से अभी भी छोटा है, अब हम फिर क्या करेंगे, यहाँ शून्य देकर एक और शून्य देंगे यहाँ पर, अब फिर ग्यारह नवा निन्यानवे करेंगे, ठीक। फिर ऊपर से क्या उतर गया एक, फिर हम वही प्रक्रिया अपनाएंगे, है ना। आपका क्या हो जाएगा जीरो नौ जीरो नौ जीरो नौ, है ना, यही आपका रिपीट होते चला जाएगा। तो यह क्या होगा, जीरो दशमलव जीरो नौ पर हम क्या करेंगे, एक दंड दे देंगे, यही आपका क्या हो जाएगा, इसका भागफल हो जाएगा। तो यह कैसा भागफल हुआ, यह हुआ आपका अनवसानी आवर्ती, ठीक है। अब देखिए आपका अगला प्रश्न है एक का तीन नंबर, चार पूर्णांक एक बटा आठ। तो हम इसको क्या करेंगे, हम सबसे पहले पूर्णांक को तोड़ लेंगे, आठ चौका बत्तीस और एक तैंतीस, तैंतीस बटा आठ हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, तैंतीस में आठ से भाग दे देंगे तो हमारा कितना आएगा, देखिए यहाँ पे शेषफल कट जाएगा और हमारा चार दशमलव एक दो पाँच आ जाएगा। देखिए यहाँ पर आके ख़त्म हो गया, है ना। तो यह क्या कैसा दशमलव प्रसार हुआ, यह शांत दशमलव प्रसार हुआ, ठीक है। अब देखिए आपका अगला प्रश्न है एक का चार, तीन में तेरह से भाग देना है आपको। तो जब आप तीन में तेरह से भाग देंगे, आप भाग देना सीख चुके हैं, है ना, ये छोटी संख्या में बड़ी संख्या से कैसे भाग देते हैं। तीन में जब तेरह से आप भाग देंगे तो आपका भागफल जो है यह जीरो दशमलव के बाद यह भाग थोड़ा लंबा जाएगा, आप इसको बनाएं अपने कॉपी में, है ना, ऐसे ही नहीं आप इसको उतारें, बनाए कॉपी में, यह आपका भाग जो है भागफल क्या होगा, लंबा जाएगा। और आप देखेंगे कि जीरो दशमलव के बाद दो तीन या दो तीन जीरो सात छः नौ, फिर दो तीन, है ना, दो तीन जीरो सात छः नौ, है ना, यह आपका क्या होगा, यह रिपीट होते जाएगा, ठीक है। तो यह क्या हो जाएगा आपका भागफल जीरो दशमलव दो तीन जीरो सात छः नौ, इसके ऊपर दंड लग जाएगा क्योंकि यह संख्या बार बार आपको रिपीट होगा, ठीक। तो ऐसे भागफल को हम क्या कहेंगे, अनवसानी आवर्ती। प्रश्न है एक का पाँच नंबर, दो में आपको ग्यारह से भाग देना है। तो जब आप दो में ग्यारह से भाग देंगे तो आपका जीरो दशमलव एक आठ एक आठ एक आठ ऐसे ही यह क्या होगा, रिपीट करते जाएगा। तो यह क्या हो जाएगा, जीरो दशमलव एक आठ के ऊपर आप एक दंड दे देंगे, मतलब क्या हुआ, एक आठ बार बार रिपीट हो रहा है, है ना। तो ऐसा भागफल क्या हो गया, अनवसानी आवर्ती, आप पढ़ चुके हैं।
देखिए आपका अगला प्रश्न है एक का छः नंबर, तीन सौ उनतीस में चार सौ से भाग देना है आपको। तो देखिए यहाँ यह बहुत बड़ा संख्या से आपको भाग देना है ना, आपको हो सकता है दिक्कत हो बनाने में। तो आप क्या करें, इस दोनों शून्य को हटा दें। आपको हम बता चुके हैं कि नीचे में जितना शून्य है उतना ही ऊपर में अंक गिनकर आप आगे दशमलव चढ़ा दें, ठीक। तो नीचे में कितना शून्य है, दो शून्य है, तो आगे दो अंक के दो अंक छोड़ के दशमलव चढ़ा दें यहाँ पे, तो कितना हो जाएगा, तीन दशमलव दो नौ भागा चार हो जाएगा। अब तो आप इस भाग को आसानी से बना सकते हैं, ठीक है। तो जब तीन दशमलव दो नौ में चार से जब आप भाग देंगे तो आपका भागफल कितना आएगा, आपका भागफल आएगा जीरो दशमलव आठ दो दो पाँच आएगा, ठीक है। यहाँ पे आके ख़त्म हो जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ, यह एक शांत दशमलव है। कैसा है, शांत, ठीक है। अब देखिए आपका अगला प्रश्न है दो नंबर, आप जानते हैं कि एक बटा सात बराबर जीरो दशमलव एक चार दो आठ पाँच सात का दंड होता है, ठीक है। मतलब यह जो छः संख्या है, यही छः संख्या क्या होता है, हर बार रिपीट कर रहा है, बार बार आ रहा है। तो एक बटा सात बराबर कितना होता है, इतना होता है। वास्तव में लंबा भाग दिए बिना क्या आप यह बता सकते हैं कि दो बटा सात, तीन बटा सात, चार बटा सात, पाँच बटा सात, छः बटा सात के दशमलव प्रसार क्या है? यदि हाँ तो कैसे? मतलब एक बटा सात का आपको पता है, तो जब आप एक बटा सात को का भागफल आपको पता है तो आप दो बटा सात, तीन बटा सात ये सब का भागफल निकाल सकते हैं या नहीं, वो भी बिना भाग दिए बगैर, ठीक है। हमको भाग नहीं देना है, हमको ऐसे ही पता करना है। तो देखिए हम कैसे इसका पता करेंगे। तो प्रश्न के अनुसार एक बटा सात का मान दिया हुआ है, है ना, एक में सात से जब भाग करेंगे आप तो कितना आएगा, जीरो दशमलव एक चार दो आठ पाँच सात का पुनरावृत्ति होगा, मतलब यह बार बार रिपीट करेगा। तो जब यह दिया हुआ है आपको, तो आपको दो बटा सात, तीन बटा सात, चार बटा सात इत्यादि सबका क्या करना है, आपको मान निकालना है, वही बिना भाग दिए हुए। तो कैसे निकालेंगे, देखिए यहाँ दो बटा सात है, तो इस दो बटा सात को आप दो गुने एक बटा सात लिख सकते हैं आसानी से। जब इसको गुना करेंगे तो यह भी दो बटा सात हो जाएगा, ठीक है। तो यह दो अलग हो गया, एक बटा सात अलग हो गया, ठीक। अब आप फिर इसको दो गुने एक बटा सात का मान कितना दिया हुआ है आपके प्रश्न में, इतना दिया हुआ है, तो दो गुने जीरो दशमलव एक चार दो आठ पाँच सात कर सकते हैं, ठीक है। अब दशमलव वाला गुना आपको करने आता होगा, ठीक है। दो में जब आप इतना से गुना करेंगे, है ना, तो आपको कितना आएगा, आपको आएगा जीरो दशमलव दो आठ पाँच सात एक चार, ठीक है, आपको इतना आ जाएगा। तो इसी तरह हमको क्या करना है, हमको बनाना है। देखिए ये इतना जो आएगा यह भी इसका दंड होगा, है ना।
क्योंकि फिर बाद में यह बार बार रिपीट करेगा, है ना, यही संख्या फिर बाद में भागफल में रिपीट करेगा। तो दो आठ पाँच सात एक चार पर क्या होगा, एक दंड दिया जाएगा। वैसे ही हमको क्या करना है, इन सभी प्रश्नों को हल करना है। अब देखिए यहाँ तीन बटा सात है तो इसको आप तीन गुने एक बटा सात लिख सकते हैं, ठीक। तीन गुने एक बटा सात का मतलब हो गया तीन गुने एक बटा सात का मान कितना है, इतना है, ठीक, जीरो दशमलव एक चार दो आठ पाँच सात का दंड, ठीक। अब जब आप इतना में तीन से गुना करेंगे, आपको दशमलव वाला गुना आता होगा, ठीक है। अब जब गुना करेंगे तो यह कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा जीरो दशमलव चार दो आठ पाँच सात एक का दंड, ठीक। तो ऐसे ही गुना कर करके आपको क्या करना है, इन सभी का मान आसानी से आपको ज्ञात कर लेना है। तो इसी तरह चार बटा सात का मान हो जाएगा जीरो दशमलव पाँच सात एक चार दो आठ का दंड, ठीक है। पाँच बटा सात का मान हो जाएगा, पाँच में आप एक बटा सात का जो मान है उसे गुना कर देंगे तो यह हो जाएगा जीरो दशमलव सात एक चार दो आठ पाँच, ठीक है। उसी तरह छः छः बटा सात का मान हो जाएगा छः गुने एक बटा सात, यानी छः गुने एक एक बटा सात का जो भागफल है वो आप दशमलव वाला गुना कर देंगे तो आपको आ जाएगा जीरो दशमलव आठ पाँच सात एक दो चार, ठीक है। अच्छा, यह सभी जो आप बनाए हैं अभी गुना, ठीक है, यह ये गुना कर रहे हैं, भाग जो बनाए हैं, है ना, तो यह जो है इसके ऊपर क्या है, दंड है। दंड का मतलब क्या हुआ, यह संख्या बार बार रिपीट हो रहा है, मतलब यह कैसा भाग है, अनवसानी आवर्ती है। बाकी सब में भी वही हो रहा है, ठीक है। बस हम दो से गुना कर रहे हैं, तीन से गुना कर रहे हैं, चार से गुना कर रहे हैं, लेकिन हमारा जो भागफल है वह क्या होगा, वही होगा, यही बार बार रिपीट करेगा, इसमें भी यही बार बार रिपीट करेगा। इसका मतलब हुआ कि इन सभी भागफल का जो दशमलव प्रसार प्रसार है वह कैसा हुआ, अनवसानी आवर्ती, ठीक है। अगला प्रश्न है तीन नंबर, निम्नलिखित को p बटा q के रूप में व्यक्त कीजिए, जहां p और q पूर्णांक है और q बराबर शून्य नहीं है। मतलब तीन में तीन प्रश्न है, एक दो तीन, इस तीनों प्रश्न को देखिए, यह दशमलव प्रसार में है, इसको आपको किस रूप में व्यक्त करना है, p बटा q के रूप में व्यक्त करना है, ठीक है। और यह भी ध्यान रखना है कि p और q दोनों क्या हो, हमारा पूर्णांक हो, और नीचे वाला जो है वह शून्य नहीं हो। तो देखिए इस प्रश्न को हम कैसे हल करेंगे, आप इसको अच्छे से समझें। प्रश्न तीन का पहला है जीरो दशमलव छः का ऊपर दंड है, है ना, इसको आपको किस रूप में बदलना है, p बटा q के रूप में बदलना है। तो जीरो दशमलव छः के ऊपर दंड है, इसका मतलब क्या हुआ, यह कैसा दशमलव प्रसार है, यह अनवसानी आवर्ती है, यानी जीरो दशमलव यह छः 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 है ना, ये लगातार यह होते रहेगा, ठीक। तो आप पढ़ चुके हैं कि अनवसानी आवर्ती और शांत दशमलव प्रसार दोनों क्या है, परिमेय संख्या है। तो जब परिमेय संख्या है तो आप पी बटा क्यू के रूप में इसको आसानी से बदल सकते हैं। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, लिखेंगे कि माना कि हम यह जो संख्या है इसको हम x मान लेंगे, यानी जीरो दशमलव छः के ऊपर जो दंड है इसको हम क्या मान लेंगे, x मान लेंगे, ठीक। तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, जीरो दशमलव छः छः छः, यानी छः के ऊपर दंड हो जाएगा, मैं यानी छः छः यह क्या होगा, लगातार रिपीट करेगा, ठीक। अच्छा, जब हम इसमें इसी समीकरण में जब हम दस से गुना करेंगे, ठीक है, किससे गुना करेंगे, दस से गुना करने पर क्या होगा, हमको इसमें भी दस से गुना करेंगे और इसमें भी दस दस से गुना करेंगे। इसमें दस से गुना करेंगे तो यह हो जाएगा दस एक्स बराबर, इसमें दस से गुना करेंगे तो ध्यान रखिए कि दस से गुना करने पर क्या होता है, एक दशमलव इधर खसक जाता है, ठीक। तो यह जीरो दशमलव छः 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 है, यह छः दशमलव छः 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 यह होते चला जाएगा, ठीक। अब हम क्या करेंगे, इसको समीकरण एक मान लेंगे और इसको समीकरण दो मान लेंगे, ठीक है। अब हम लिखेंगे आगे कि समीकरण दो में से समीकरण एक को घटाने पर हम क्या करेंगे कि इस समीकरण में से इस समीकरण को घटाएंगे। तो जब घटाएंगे तो क्या होगा, यह दस एक्स में से एक्स घट जाएगा, ठीक है, दस एक्स घटाओ एक्स बराबर है तो बराबर हम कर देंगे, और फिर हम इतना में से इतना घटाएंगे, नहीं इतना में से इतना घटाएंगे, ठीक, यानी छः दशमलव छः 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 घटाओ छः दस जीरो दशमलव छः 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 का ये रिपीट है, ठीक। अब देखिए आगे क्या होगा, दस एक्स में से एक्स जाएगा तो क्या हो जाएगा, नौ एक्स, ठीक, बराबर ये छः दशमलव छः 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 में से जीरो दशमलव छः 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 घट जाएगा तो यह क्या हो जाएगा, सीधा छः हो जाएगा। आया बात समझ में आपको, ठीक। अब x बराबर क्या हो जाएगा, या देखिए नौ इधर जाएगा तो इधर गुना में, इधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा, यानी छः बटा नौ हो जाएगा। अब देखिए तीन से कट जाएगा, तीन दूना छः और तीन तिहाई नौ, ठीक है। तो x बराबर आपका क्या आ गया, दो बटा तीन, ठीक है। तो हमको इसको p बटा क्यू के रूप में जो हमको व्यक्त करना था तो p बटा क्यू के रूप में आ गया, कितना आया, दो बटा तीन। अब देखिए सेम इसी तरह हम अगला प्रश्न को भी बनाएंगे। तीसरा का जो दूसरा प्रश्न है, प्रश्न तीन का दो प्रश्न है, यह है जीरो दशमलव चार सात के ऊपर दंड है। इसका मतलब क्या हुआ कि जीरो दशमलव चार के बाद सात जो है, यह सात ही सिर्फ रिपीट कर रहा है, यह सात ही सिर्फ बार बार आ रहा है, यह चार के ऊपर नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ, चार है और सात जो है वह बार बार रिपीट कर रहा है, ठीक। तो हम सिर्फ सात को ही रिपीट किए हैं। आया बात समझ में। अगर यह दोनों पर रहता मतलब सैंतालीस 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 इस तरह से रिपीट करता।
अब देखिए हम क्या करेंगे, हम माना कि इतना बराबर एक्स, हम इसको एक्स मान लेंगे। हम यह जो संख्या है हम इसको क्या मान लेंगे, एक्स, ठीक। तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, जीरो दशमलव चार सात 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 हो जाएगा, ठीक। अच्छा, इस संख्या में जब हम दस से गुना करेंगे, ठीक, इस समीकरण में जब हम दस से गुना करेंगे तो क्या होगा, दस दस एक्स हो जाएगा, ठीक। फिर जब इसमें दस से गुना करेंगे तो दशमलव एक घसक जाएगा, इधर हो जाएगा, यानी कितना हो जाएगा, चार दशमलव सात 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 हो जाएगा, ठीक। अच्छा, इसी समीकरण में हम फिर जब सौ से गुना करेंगे तो क्या होगा, एक सौ एक हो जाएगा, ठीक। अच्छा, जब हम इसमें सौ से गुना करेंगे तो एक सौ में दो शून्य होता है, तब यह दो दशमलव इधर खसक जाएगा, यानी कितना हो जाएगा, सैंतालीस सैंतालीस दशमलव सात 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 हो जाएगा, ठीक। अच्छा, हम इसको समीकरण एक मान लेंगे और इसको समीकरण दो मान लेंगे, ठीक। अब समीकरण दो में से समीकरण को एक को घटा देंगे, यानी समीकरण दो में से एक को घटाने पर क्या हो जाएगा, यह एक सौ एक में से दस घट जाएगा, ठीक। फिर उसके बाद सैंतालीस दशमलव सात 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 में से चार दशमलव सात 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 घट जाएगा, ठीक है। अच्छा, सौ में से दस गया नब्बे एक्स और इतना में से इतना गया, घटा ले आप, तैंतालीस आ जाएगा, ठीक। तो एक्स बराबर कितना आ गया, तैंतालीस बटा नब्बे। तो यह चार चार जीरो दशमलव चार सात के ऊपर दंड जो है, इसको जब पी बटा क्यू के रूप में बदलेंगे तो यह कितना आएगा, तैंतालीस बटा नब्बे। देखिए अगला प्रश्न है तीन का तीन, जीरो दशमलव जीरो जीरो एक को आपको क्या करना है, जीरो दशमलव जीरो जीरो एक के ऊपर दंड है, इसको आपको क्या करना है, पी बटा क्यू के रूप में बदलना है, ठीक। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, हम इस संख्या को एक्स मान लेंगे, ठीक। एक्स बराबर कितना हो गया, अब देखिए जीरो दशमलव यह जीरो जीरो एक के ऊपर पूरा दंड है, इसका मतलब क्या हुआ, यह तीनों संख्या बार बार रिपीट कर रहा है, यानी जीरो जीरो एक, जीरो जीरो एक, जीरो जीरो एक, जीरो जीरो एक, ऐसे ही यह क्या होगा, रिपीट होते जाएगा। अच्छा, इस समीकरण में, इसको समीकरण हम एक मान लिए, इस समीकरण में जब आप एक हज़ार से गुना करेंगे, जब एक हज़ार से गुना करेंगे तो क्या होगा, आपको इसमें भी एक हज़ार से गुना करना पड़ेगा, इसको इसमें भी एक, एक हज़ार से गुना करना पड़ेगा। सौ में जब आप एक हज़ार से गुना करेंगे तो यह एक हज़ार एक हो जाएगा, ठीक। इसमें जब आप एक हज़ार से गुना करेंगे तो एक हज़ार में ध्यान रखिए तीन शून्य होता है, तीन शून्य का मतलब क्या हुआ, यह दशमलव तीन अंक आगे घसक जाएगा, ठीक। यानी जब यह तीन अंक आगे घसकेगा तो यह यह दशमलव आ जाएगा यहाँ पर, यानी यह हो जाएगा एक दशमलव जीरो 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 एक जीरो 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 एक, ठीक है, एक दशमलव जीरो जीरो एक जीरो जीरो एक जीरो जीरो एक, यह ऐसा ही होता चला जाएगा। आ गया बात समझ में? तो एक हज़ार से गुना करने पर इतना आ गया। अब हम क्या करेंगे, इसको हम समीकरण दो मान लेंगे। अब इस समीकरण में से इस समीकरण को घटा देंगे, ठीक। समीकरण दो में समीकरण एक को घटाने पर क्या होगा, एक हज़ार में से एक घटेगा, एक हज़ार में से एक घट जाएगा, फिर बराबर है तो बराबर लिख देंगे, इतना में से इतना घट जाएगा, ठीक। यानी एक दशमलव जीरो जीरो एक का दंड घटाओ जीरो दशमलव जीरो जीरो एक का दंड, ठीक है।
एक हज़ार एक्स में से एक्स गया, यह बच गया नौ सौ निन्यानवे एक्स। अच्छा इतना में से इतना घटा घटा के देख ले कितना आ जाएगा, एक बच जाएगा, ठीक। तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, यह नौ सौ निन्यानवे गुना में इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, भाग में आ जाएगा, यानी एक बटा नौ सौ निन्यानवे। तो यह जीरो दशमलव जीरो जीरो एक दशमलव प्रसार जो है, इसके ऊपर दंड जो है, यह क्या होगा, पी बटा क्यू क्यू के रूप में जब आप बदलेंगे तो यह हो जाएगा आपको एक बटा नौ सौ निन्यानवे, ठीक है। अगला प्रश्न है चार नंबर, जीरो दशमलव नौ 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 यानी नौ के ऊपर दंड है यह, ठीक, यह अनवसानी आवर्ती है, मतलब जीरो दशमलव इतना को नौ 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 को आप पी बटा क्यू के रूप में व्यक्त कीजिए, ठीक। क्या आप अपने उत्तर से आश्चर्यचकित हैं? अपने अध्यापक और कक्षा के सहयोगियों के साथ इस उत्तर की सार्थकता पर चर्चा कीजिए। तो पहले हम इसको हल करते हैं, इसको हम क्या करते हैं, पी बटा क्यू के रूप में व्यक्त करते हैं। आपका प्रश्न है जीरो दशमलव नौ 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 को क्या करना है आपको, पी बटा क्यू के रूप में व्यक्त करना है। तो यहाँ ध्यान दीजिए, यह नौ जो है वह लगातार रिपीट कर रहा है, तो आप इसको जीरो दशमलव नौ का दंड ऊपर में दे सकते हैं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हम इस, इस संख्या को एक्स मान लेंगे, ठीक। माना कि एक्स बराबर जीरो दशमलव नौ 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 है ना, यह रिपीट कर रहा है, ठीक। अब हम क्या करेंगे, इसमें इस समीकरण में दस से गुना कर देंगे, आप बना चुके हैं पहले, यानी दस एक्स बराबर, अब इसमें फिर इसमें भी दस से गुना होगा, तो दस से गुना होगा तो क्या होगा, दशमलव एक इधर खसक जाएगा, यानी हो जाएगा नौ दशमलव नौ नौ नौ, यह रिपीट करते चला जाएगा, ठीक। अब हम क्या करेंगे, इस दूसरे इक्वेशन में से इस पहले को क्या करेंगे, घटा देंगे, ठीक। जब इसमें से आप पहले को घटाएंगे, यानी समीकरण दो घटाओ समीकरण एक करेंगे, तो क्या होगा, दस एक्स घटाओ एक्स बराबर नौ दशमलव नौ का दंड घटाओ जीरो दशमलव नौ का दंड हो जाएगा, यानी दस एक्स में से एक्स जाएगा तो यह हो जाएगा नौ एक्स, और यह इस नौ दशमलव नौ का दंड में से जीरो दशमलव नौ का दंड घटेगा तो यह बच जाएगा आपको कितना, नौ, ठीक। एक्स बराबर क्या हो जाएगा, यह नौ इधर गुना में इधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा, यानी नौ बटा नौ, यह नौ नौ कट जाएगा, यह बच जाएगा आपका एक, यानी आपका एक्स बराबर क्या आ गया, एक आ गया, ठीक है। अब आप देखिए यहाँ सोचने वाला तो बात है ही, आप एक्स बराबर जीरो दशमलव नौ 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 माने थे, है ना, और आपका यहाँ एक्स बराबर कितना आ गया, एक आ गया। तो यह तो आश्चर्यजनक प्रश्न तो है, क्योंकि हम यहाँ जो एक्स माने हैं इसको, है ना, यह आपको कितना आ गया, एक आ गया, यह दोनों अलग अलग है, ठीक। हम देखिए आपका अगला प्रश्न है पाँच नंबर, एक बटा सत्रह के दशमलव प्रसार में अंकों की पुनरावृत्ति खंड के खंड में अंकों की अधिकतम संख्या क्या हो सकती है? अपने उत्तर की जांच करने के लिए विभाजन क्रिया कीजिए।
अब देखिए आपको क्या करना है, एक में सत्रह से भाग देना है, ठीक है। यह थोड़ा लंबा जाएगा, है ना, आपको इसे घबराना नहीं है। आपको क्या करना है, देते जाना है, भाग देते जाना है, देते जाना है। थोड़ा लंबा कॉपी में बनाइएगा ताकि आपको बहुत नीचे तक जाए, ठीक। क्योंकि आपको इसमें क्या निकालना है, मतलब उसका जो दशमलव प्रसार के बाद जो अंक है वह कितना अंक के बाद फिर से पुनरावृत्ति हो रहा है, यानी फिर से वह रिपीट कर रहा है, इसी चीज़ का आपको पता लगाना है। तो एक में आप सत्रह से कृपया करके भाग दें आप। तो भाग देने का क्या विधि है आप पहले समझ ले, क्योंकि एक छोटा है और सत्रह बहुत बड़ा संख्या है, तो आपको हो सकता है कन्फ्यूजन हो। हम सबसे पहले क्या करेंगे, जीरो दशमलव करेंगे। तो जीरो दशमलव जब करेंगे तो यहाँ एक शून्य उतारेंगे, ठीक है। अब देखिए अभी भी यह सत्रह छोटा है, है ना, या दस जो है अभी भी सत्रह से छोटा है, तो हम क्या करेंगे, फिर एक शून्य देंगे और एक और शून्य यहाँ पर उतर जाएगा। अब तो इसमें आप सत्रह से भाग दे, दे, दे सकते हैं, कितना हो जाएगा, सत्रह पचे पचासी, ऊपर से कितना उतरा पंद्रह, ठीक। यहाँ दशमलव है तो फिर यहाँ पर क्या होगा, शून्य होगा। ऐसे ही करते करते ऐसे ही करते करते आपको क्या करना है, इस भाग को आपको लंबा बनाते चला जाना है, ठीक। और आपका जो भागफल है यह भी लंबा आते चला जाएगा। तो जब आप इसको लंबा बनाते जाएंगे, ठीक है, तो आपका जो भागफल है वह इतना आ जाएगा, ठीक है। हम बनाए नहीं हैं, हम मोबाइल से ही गणना कर लिए हैं। आप, आप ऐसा नहीं करें, आप क्या करें, आप इसको बनाएं। जब तक आप बनाएंगे नहीं आपको समझ में नहीं आएगा। तो लंबा जाएगा, यह भी लंबा जाएगा। अच्छा देखिए यहाँ सात तक आपको यहाँ पर यहाँ तक कितना होगा, फिर इस सात के बाद क्या होगा, इस शून्य पाँच आठ आठ दो तीन पाँच इसे यह इसका क्या होगा, पुनरावृत्ति होने लगेगा। है बात समझ में? मतलब यहाँ तक तो आपको अलग अलग आएगा, फिर इस सात के बाद कितना आ जाएगा, शून्य आएगा, फिर उसके बाद यह पाँच आएगा, फिर उसके बाद यह आठ आएगा, ठीक, फिर उसके बाद यह आठ आएगा। ऐसे ही क्या होगा, इसका पुनरावृत्ति होते जाएगा। है बात समझ में? तो यह इसका जो भागफल है वह क्या हो जाएगा, जीरो दशमलव जीरो पाँच आठ आठ दो तीन पाँच दो नौ चार एक एक सात छः चार सात के ऊपर दंड हो जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ, यह जो संख्या है यह बार बार रिपीट कर रहा है। तो प्रश्न में सत्रह में ये सत्रह में नहीं, एक में सत्रह से भाग देने पर, ठीक है, एक में सत्रह से भाग देने पर आपका जो संग ये भागफल का जो संग भागफल में दशमलव के जो प्रसार है उसमें संख्या का जो पुनरावृत्ति हो रहा है वह कितना पर हो रहा है, इतना पर हो रहा है। आया बात समझ में? अगला प्रश्न है छः नंबर, पी बटा क्यू के रूप की परिमेय संख्याओं के अनेक उदाहरण लीजिए। आपको परिमेय संख्या का उदाहरण लेना है जो कैसा हो, पी बटा क्यू के रूप में हो, जहाँ पी और क्यू पूर्णांक है, जहाँ पी और क्यू क्या हो, पूर्णांक हो, जिनका एक के अतिरिक्त कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं हो, ठीक है, माने पी और क्यू जो है वह एक के अलावा और किसी संख्या से नहीं कटे, जिसका शांत दशमलव प्रसार हो, है ना, और इसको भाग देने पर इसका दशमलव प्रसार कैसा हो, शांत हो, यानी दशमलव के बाद कुछ अंकों के बाद जाके वह क्या हो जाए, कट के शेष शून्य हो जाए।
क्या आप यह अनुमान लगा सकते हैं कि क्यू को कौन कौन सा गुण अवश्य संतुष्ट करना चाहिए? अगर आप वैसा उदाहरण लेंगे तो नीचे वाला जो संख्या रहेगा डिनोमिनेटर हर यानी क्यू, ठीक, वह उसमें कौन सा गुण होना चाहिए, यही प्रश्न आपसे पूछ रहा है। तो सबसे पहले आप इस प्रश्न को फिर से अच्छे से समझिए। पी बटा क्यू के रूप में परिमेय संख्या का हमको क्या करना है, उदाहरण लेना है, जिसमें पी तथा क्यू दोनों क्या हो, पूर्णांक हो, ठीक है। जैसे दो बटा तीन, ठीक है, दो बटा तीन नहीं होगा, है ना, तीन बटा दो हो सकता है, क्योंकि दो बटा तीन का जो ये दशमलव प्रसार है वह अशांत होगा, शांत नहीं होगा, वह आवर्ती हो जाएगा, अनवसानी आवर्ती। अच्छा, यह पी और क्यू क्या हो, पूर्णांक हो, एक के अलावा कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं हो, मतलब तीन और दो जो है वह सिर्फ एक से ही कटे, मतलब यह बाकी संख्या से नहीं कटे। जैसे देखिए छः बटा चार, या देखिए छः बटा चार या तो दो से कट जा रहा है, ठीक, दो तिहाई छः, दो दूना चार, तो हमको इस तरह का उदाहरण नहीं लेना है, हमको ऐसा उदाहरण लेना है जो किसी संख्या से नहीं कटे, सिर्फ एक से कटे। अच्छा, अगला क्या कर रहा है, एक के अलावा कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं हो, मतलब ये तो हो गया। अगला है दशमलव प्रसार शांत हो, ठीक, जब आप तीन में दो से भाग दें तो क्या हो, दशमलव के बाद कुछ अंक के बाद जाकर वह कट जाए। जब आप तीन में आप दो से जब भाग देंगे तो यह हो जाएगा आपका एक दशमलव पाँच, ठीक है, यहाँ पर आके ख़त्म हो जाएगा। तो इस, इसका दशमलव प्रसार कैसा है, शांत है। तो इसी तरह का आपको उदाहरण अपने मन में बनाना है, अपने से सोच समझ के क्या करना है, इसको बहुत सारा उदाहरण बनाना है। पाँच सात पाँच छः सात आठ दस तक आप बनाएं, उसके बाद आप आपको कुछ समझ में आएगा। तो जब आप इतना उदाहरण लेंगे, है ना, और उदाहरण ऐसा कि वह यह तीनों चीज़ को क्या करे, फॉलो करे, ठीक है, यह तीनों मतलब इसमें गुण इसमें समाहित हो, तो आप क्या पाएंगे कि एक बटा दो का जो दशमलव प्रसार होगा वह क्या होगा, जीरो दशमलव दो पाँच। तीन बटा चार का में जब आप भाग देंगे तो कितना आएगा, जीरो दशमलव सात पाँच आएगा। चार में पाँच से भाग देंगे तो कितना आएगा, जीरो दशमलव आठ आएगा। बारह में पाँच से भाग देंगे तो यह आएगा दो दशमलव चार। वैसे ही ग्यारह में चार से भाग देंगे तो यह आएगा दो दशमलव सात पाँच। तीन में दो से भाग देंगे तो एक दशमलव पाँच। आठ में पाँच से भाग देने पर एक दशमलव छः। नौ में चार से भाग देने पर दो दशमलव दो पाँच। ध्यान दीजिए कि दशमलव प्रसार जो है सभी का क्या है, शांत है, ठीक है। अच्छा, एक के अलावा कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। इस दोनों का गुणनखंड जब आप देखिएगा तो इससे एक के अलावा और किसी से यह नहीं कटेगा, ठीक। पी और क्यू दोनों पूर्णांक है, ठीक, सभी में पी और क्यू क्या है, दोनों पूर्णांक है। तो जब इतना करने के बाद आप इसके जो हर है डिनोमिनेटर, जब इसको आप गौर से ध्यान से देखिएगा तो आपको मालूम चलेगा डिनोमिनेटर जो है हर, जिसको क्यू कहते हैं, है ना, पी बटा क्यू, क्यू में नीचे वाला क्यू, यह क्या है, दो या पाँच का घात है, ठीक। यानी यह, यह देखिए दो है, या दो का घात है, ठीक है, दो का वर्ग है, है ना, यह पाँच है, पाँच है, दो का घात है, ठीक, दो दूना चार, फिर यह दो है। इसी तरह ऐसा कोई भी आप उदाहरण लेंगे जिसका दशमलव प्रसार शांत हो और एक के अलावा कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं हो, ठीक है, और पी और क्यू दोनों पूर्णांक हो, तो उसमें डिनोमिनेटर जो है हर क्यू, वह क्या होगा, दो और पाँच का घात होगा, ठीक। यही प्रश्न आपसे पूछ रहा था। हम देखिए अगला प्रश्न है सात नंबर, ऐसी तीन संख्याएं लिखिए जिनके दशमलव प्रसार अनवसानी अनावर्ती हो, है ना। ऐसी तीन संख्या लिखिए जिनके दशमलव प्रसार क्या हो, अनवसानी अनावर्ती। ध्यान दीजिए यह अपरिमेय संख्या है, ठीक। परिमेय संख्या में सिर्फ शांत दशमलव प्रसार था और अनवसानी आवर्ती दशमलव प्रसार था। यह अनवसानी अनावर्ती है, इसका मतलब क्या हुआ, यह अपरिमेय संख्या है। तो अपरिमेय संख्या में आप पढ़ चुके हैं कि रूट दो का दशमलव प्रसार क्या होता है, अनवसानी आवर्ती होता है, है ना। फिर पाई का भी दशमलव प्रसार क्या होता है, अनवसानी अनावर्ती होता है। फिर रूट तीन का दशमलव प्रसार भी क्या होता है, अना अनवसानी अनावर्ती होता है। यानी इसको जब आप हल करेंगे तो अंडर रूट दो माने वर्गमूल दो का मान हो जाएगा एक दशमलव चार एक चार दो एक तीन पाँच छः दो तीन, ठीक है। यह अनंत तक आते जाएगा कुछ ना कुछ। वैसे ही पाई का मान तीन दशमलव एक चार एक पाँच, यह अनंत तक कुछ ना कुछ आते जाएगा। वर्गमूल तीन का मान एक दशमलव सात तीन दो शून्य, यह अनंत तक कुछ ना कुछ आते जाएगा। अर्थात यह तीनों उदाहरण जो है वह कैसा है, अनवसानी अनावर्ती का उदाहरण है। यानी यह तीनों क्या है, अपरिमेय संख्या है, ठीक है। अनवसानी अनावर्ती, इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिक्यूरिंग। अगला प्रश्न है आठ नंबर, परिमेय संख्या पाँच बटा सात और नौ बटा ग्यारह के बीच तीन अलग अलग अपरिमेय संख्या ज्ञात कीजिए। ध्यान दीजिए यह दोनों परिमेय संख्या है और इस दोनों के बीच आपको क्या ज्ञात करना है, अपरिमेय संख्या ज्ञात करना है। कै गो, तीन गो, ठीक है। अब देखिए इस प्रश्न को हम क्या करेंगे, पाँच बटा सात और नौ बटा ग्यारह के बीच हमको तीन अपरिमेय संख्या ज्ञात करना है। तो हम पाँच में सात से भाग दे देंगे और नौ में ग्यारह से भाग देकर देखेंगे। आप भी कृपया करके भाग दें और देखें कितना आ रहा है। जब आप इसमें सात से भाग देंगे पाँच में तो आपको आएगा जीरो दशमलव सात एक चार, यह आगे आता जाएगा, ठीक। फिर जब आप नौ में ग्यारह से भाग देंगे तो यह आपको आ जाएगा जीरो दशमलव आठ एक आठ एक, यह आगे आता जाएगा, ठीक। अब आपको क्या करना है, इस दोनों के बीच तीन अपरिमेय संख्या ज्ञात करना है, एक दो तीन, ठीक। हम क्या करेंगे, यहाँ देखिए जीरो दशमलव सात एक चार है, यहाँ जीरो दशमलव आठ एक है, ठीक। सात जीरो दशमलव सात एक और जीरो दशमलव आठ एक के बीच क्या हो जाएगा, जीरो दशमलव सात तीन हो सकता है, ठीक, जीरो दशमलव सात पाँच हो सकता है और जीरो दशमलव आठ शून्य हो सकता है, ठीक है। यह तीनों जो है, यह दोनों, इस दोनों से क्या है, बीच में है। अब आपको अपरिमेय संख्या ज्ञात करने के लिए, अपरिमेय संख्या बनाने के लिए आपको इसमें क्या करना है, सात तीन ज़ीरो कर देना है, ठीक। फिर सात तीन डबल ज़ीरो, फिर सात तीन ट्रिपल ज़ीरो, है ना, फिर सात तीन चार गो ज़ीरो। यह क्या होगा, यह अनंत तक ऐसे ही आते चला जाएगा, ठीक। यह आपका अपरिमेय संख्या बन गया। वैसे ही इस जीरो दशमलव सात पाँच ये इस दोनों के बीच है, इसको हमको अपरिमेय संख्या बनाना है, है ना। तो हम क्या करेंगे, सात पाँच शून्य, सात पाँच दो गो शून्य, सात पाँच तीन गो शून्य, है ना, सात पाँच चार गो शून्य, ऐसा ही करते करते हम क्या करेंगे, इसको अपरिमेय संख्या बना देंगे। वैसे ही आठ शून्य है, ठीक है, हम इसको क्या करेंगे, आठ शून्य शून्य कर देंगे, फिर आठ पर तीन गो शून्य कर देंगे, फिर आठ पर चार गो शून्य, एक दो तीन चार, फिर आठ पर पाँच गो शून्य, ठीक। ऐसा ही करते करते हम क्या करेंगे, इसको भी अपरिमेय संख्या बना देंगे। तो अपरिमेय संख्या आप समझ गए इस दोनों के बीच क्या होगा। हम देखिए अगला प्रश्न है नौ नंबर, बताइए कि निम्नलिखित संख्याओं में कौन कौन संख्याएं परिमेय और कौन कौन संख्याएं अपरिमेय है। मतलब इस सभी प्रश्न में सभी जो दिया हुआ संख्या है इसमें आपको पर, देखना है कि कौन परिमेय संख्या है और कौन अपरिमेय संख्या है। तो यहाँ देखिए वर्गमूल तेईस है, पहला में क्या है, वर्गमूल तेईस। जब आप इसका वर्गमूल ज्ञात करेंगे भाग विधि से, आपको आता होगा ज्ञात करने, आप आठवीं कक्षा में हम पढ़ा पढ़ा भी चुके हैं इसको। तो जब आप इसका भाग विधि से वर्गमूल ज्ञात करेंगे तो आप देखेंगे कि जो इसका भागफल है वह दशमलव प्रसार जो है उसका अशांत अनावर्ती होगा, मतलब अपरिमित रूप से अनेक आते जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ, यह अपरिमेय है, ठीक है। अच्छा, दूसरा में देखिए यह दो सौ पच्चीस का वर्गमूल है, ठीक। दो सौ पच्चीस का वर्गमूल पंद्रह होता है, आपको पता होगा। तो यह तो पंद्रह तो पूर्णांक है, है ना। तो यह क्या हो जाएगा, यह परिमेय संख्या हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, अगला देखिए तीन नंबर, जीरो दशमलव तीन सात नौ छः तक है, इसके बाद कुछ नहीं है, है ना। इसका मतलब यह क्या है, शांत दशमलव प्रसार है, और आपको पता है कि शांत दशमलव प्रसार जो है वह क्या होता है, परिमेय संख्या होता है, ठीक। अगला है चार नंबर, सात दशमलव चार सात आठ चार सात आठ, यह उसके बाद डॉट डॉट है, मतलब यह अनंत तक कुछ ना कुछ आते जा रहा है। इसका मतलब यह क्या है, यह अपरिमेय संख्या है। इसका दशमलव प्रसार क्या है, अशांत अनावर्ती है। वैसे ही पांचवा नंबर में देखिए, यह एक दशमलव एक शून्य एक शून्य शून्य एक शून्य शून्य है ना, यह अपरिमित रूप से अनेक क्या है, आते जा रहा है। यहाँ देखिए डॉट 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 है, मतलब अनेक आते जा रहा है। तो यह भी क्या है, दशमलव प्रसार अशांत अनावर्ती है, मतलब यह भी क्या है, अपरिमेय संख्या है, ठीक है। तो बच्चों यह था आपका प्रश्नावली एक दशमलव तीन। अगले प्रश्नावली के साथ जल्द ही आपके समक्ष इसी तरह वीडियो के माध्यम से उपस्थित रहेंगे। तब तक आप अपना पढ़ाई जारी रखें और वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। Thank you.